अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आपकी एक्स्ट्रा क्लासेस के सिलसिले में आ, हमने ये प्लान किया था कि कुछ छोटे छोटे से टॉपिक्स जो हैं आपको वीडियोस की सूरत में मुहैया कर दिए जाएं, ताकि जब हम क्लासेस एक्स्ट्रा क्लासेस करें तो हमारे पास ये छोटे छोटे से टॉपिक्स डिस्कस करने के लिए अलग से हमें टाइम ना देना पड़े। तो ख्वाहिश मेरी यही है कि मैक्सिमम फाइव मिनट्स या सेवन मिनट्स की वीडियो के अंदर कोई टॉपिक डिस्कस हो जाए ताकि बाद में हम उससे फ़ायदा उठा सकें। तो इस वक्त आप देखें कि चैप्टर एट में हम जो जिस जगह हमने क्लासेस को छोड़ा था, फिज़िकल क्लासेस को, उसमें से एक तो ये सबसे पहले आप देख रहे हैं what is Newton's formula for the speed of sound और उसके एरर्स क्या हैं, उसका परसेंटेज ऑफ एरर क्या है, लैप्लासियन करेक्शन उसमें क्या है, ये सब हम डिस्कस कर चुके थे। अच्छा, अब इसमें एक और क्वेश्चन आता है, discuss effect effect of temperature on the speed of sound. अच्छा, अब स्पीड ऑफ साउंड पे टेम्परेचर का क्या इम्पैक्ट आता है, क्या इफेक्ट होता है, वो बताना है। अच्छा, समटाइम्स ये वाला क्वेश्चन आता है, ये आपकी बुक में है, कभी कभी ये आ जाता है, calculate the speed of sound at zero degree centigrade. Zero degree centigrade पे स्पीड ऑफ साउंड बतानी है। तो ये पूरा एक न्यूमेरिकल होता है, इसे आपने कैलकुलेट करना होता है। तो पहले हम देखते हैं discuss the effect of temperature on the speed of sound. तो सबसे पहले जब इसे स्टार्ट करते हैं तो आप यहाँ से स्टार्ट करते हैं, जो हमने पहले से जो हम जानते हैं वो क्या है कि we know by Laplace's formula. क्या बात पता है हमें, याद है आपको? लैप्लास ने ये बात कही थी कि v is equal to under root R P divided by rho, ये होता है। अच्छा, रो आपको याद है क्या चीज़ है? तो रो होता है मास अपॉन वॉल्यूम। अच्छा, मैं इस वाली इक्वेशन को चाहूँ तो ऐसे भी तो लिख सकता हूँ ना कि ये R P divided by rho. अच्छा, ये पी है, ठीक है, पी फॉर एटमॉस्फेरिक प्रेशर वाला प्रेशर। तो, तो अब आए ज़रा इस वैल्यू को ये इधर रख देते हैं, तो मेरे पास क्या आ जाएगी, स्पीड ऑफ साउंड ये आ जाएगी R P divided by rho, और रो की वैल्यू क्या है, मास ओवर वॉल्यूम। अच्छा, मैं इसको थोड़ा चेंज करता हूँ, ये है स्पीड, स्पीड वाला वी और ये वॉल्यूम वाला वी. वॉल्यूम वाले वी को मैंने ऐसा निशान लगा दिया। अच्छा, एक क्लास में ये डिस्कशन हो गई थी, दूसरी क्लास में ये नहीं हो पाई थी, तो मुझे भूल गया कि कौन से वाले सेक्शन में हमने डिस्कस की थी। आपके पास ज़ाहिर है कि कॉपी में ये वर्क हुआ होगा, जिनके पास नहीं हुआ उन्होंने फिर लिखना है। तो मैं इस लेक्चर के बाद इसकी पीडीएफ भी शेयर कर दूंगा, तो आपने उसमें से इसे लिख लेना, अपनी कॉपी मेंटेन कर लेनी है, ये आपके काम आएगा। अच्छा, अब ये v velocity equal to R P, इस डिवाइड को अगर मैं क्रॉस करूं तो वी तो चला जाएगा ऊपर और एम आ जाएगा नीचे। अच्छा, इस वी के साथ मैं ये वाला निशान लगा देता हूँ, तो पी वी ये दोनों मल्टीप्लाई हो जाएंगे, तो क्या आ जाएगा मेरे पास, स्पीड ऑफ साउंड इक्वल आ जाएगी R P V divided by M. ये वाला एम मैंने साइड पे लिख दिया इधर, अच्छा ये इस जगह पर, ठीक है। अच्छा, अब अब या, ये देखें पी वी, ये क्या चीज़ है? पी वी इक्वल होता है एन आर टी, तो मैं इसी जगह पे लिख देता हूँ R N, sorry N R T और डिवाइड नीचे हो रहा है इसके एम के। अच्छा, आप आए ज़रा थोड़ा सा आगे चलते हैं। तो ये आ, मेरे पास अब जो फार्मूला बन गया V is equal to R, R आपको याद है गैमा किसके इक्वल था? गैमा इक्वल था C P divided by C V, ठीक है। ये आपने केमिस्ट्री में भी डिस्कस किया होगा और हम Physics में भी डिस्कस कर चुके थे। तो आर किसके इक्वल है? अब आर के नीचे एम है और पी वी की जगह मैंने लिख दिया हुआ है एन आर टी। अच्छा, मैं इसे थोड़ा सा और अरेंज करके लिखता हूँ क्योंकि मेरे इल्म में पहले से है कि मैं क्या करने वाला हूँ, इसलिए मुझे अरेंज करने में आसानी होती है फार्मूले को, उस लिहाज से आर टी, ये एन और एम मैंने अलग अलग लिख दिया। अब आपको याद है एन, एन होता है नंबर ऑफ मोल्स, तो मोल यानी कि एन इक्वल होता है given mass of the substance divided by molecular mass of the substance. अच्छा, अब ये मॉलिक्यूलर मास नीचे आ गया, गिवन मास ऊपर आ गया, तो मैं क्या करता हूँ कि गिवन मास को एम से ज़ाहिर करते हैं, मॉलिक्यूलर मास को कैपिटल एम से ज़ाहिर करते हैं, ठीक है, यहाँ भी यही मास है। अच्छा, अब मैं क्या करता हूँ, ये जो फार्मूला है इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ ना, N is equal to M divided by M. ये एम यहाँ ऊपर है, इक्वल के इधर ले आऊँगा तो नीचे आ जाएगा, तो ये आ जाएगा एन अपॉन एम, और यहाँ से एम क्योंकि चला गया तो यहाँ बचेगा वन और नीचे डिवाइडेड बाय एम, ये आ गया। अच्छा, अब, अब ये, ये जो वैल्यू है इसे मैंने सब्सटीट्यूट करना है इस जगह पर, ठीक है। तो क्या आ जाएगा मेरे पास Speed of Sound, ये देखें v is equal to under root, अच्छा ये, ये आपको नज़र आ रहा है आर, ये वाला आर, ये एज it is आ गया इधर, और ये जो एन अपॉन ये एन ओवर एम है इसकी जगह ये वाली वैल्यू आ जाएगी, यानी वन ओवर एम, और आगे क्या है इसके, इसके आगे ये देखें ये आर टी, तो ये R T as it is आ गया। तो क्या आ गया मेरे पास, v is equal to gamma into R into T divided by M. अच्छा, आर आपको पता है आर की वैल्यू एयर के लिए 1.4 होती है, आर यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट है 8.31 जूल्स पर मोल पर केल्विन, और मास जो है, अब बताएँ हम जिस जगह पर बोलते हैं और जहां हम आवाज़ें सुनते हैं उस जगह पर एयर मौजूद होती है, तो ये जो मॉलिक्यूलर मास है ये मॉलिक्यूलर मास ऑफ एयर होगा, ऑफ एयर। अच्छा, और इसकी वैल्यू हमें याद हो तो ज़्यादा अच्छा है, वरना हम इसे कैलकुलेट भी कर सकते हैं, और कैलकुलेशन का तरीका हम अभी करने ही वाले हैं थोड़ी सी देर में, आ, लेकिन मैं इसकी वैल्यू आपके सामने लिख देता हूँ। मेरे सामने एक कॉपी रखी है, उस पर एक बच्चे ने इसे कैलकुलेट करके रखा हुआ है। तो ये है पॉइंट zero two eight five K G ये molecular mass of the air होता है, एक एयर का मॉलिक्यूल इतना होता है, ठीक है। तो ये तो आ, हमारा हो गया Effect of Temperature. अच्छा, अब Effect of Temperature कैसे डिस्कस करते हैं, यहाँ से देखें, V is equal to, इसे हम ऐसे ये जो ये वाली जो इक्वेशन है इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं ना, आर आर एम, ये सारे कांस्टेंट हैं और इनके साथ मल्टीप्लाई करके मैंने टी लिख दिया, ऐसे भी लिख सकते हैं। अच्छा, ये पूरा फैक्टर कांस्टेंट है, इक्वल और कांस्टेंट हटाएं तो क्या साइन लगता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल लग जाता है टी। ये तो ये जो पूरी चीज़ है इसके साथ आप यहाँ लिख दें under root R R divided by M, ये है कांस्टेंट, ठीक है। तो इस कांस्टेंट और इक्वल हटाएंगे तो ये लग जाएगा। इसका मतलब है, इस इक्वेशन का क्या मतलब है, speed of sound is directly proportional to the root of temperature, ठीक है। इसका मतलब टेम्परेचर इंक्रीज करने से Speed of Sound increase करती, इंक्रीज होती है, ठीक है। तो यहाँ तक आप लिख लीजिएगा, ये आपका एक लेक्चर हो गया, ठीक है। इसके बाद मैं how to calculate speed of sound in at zero degree centigrade वो कैलकुलेट करवाऊंगा दूसरे लेक्चर में, ठीक है। Thank you भाई, thank you, अल्लाह हाफिज़। इसे ज़रूर अपनी कॉपी में नोट डाउन करना है, यही आपका असाइनमेंट है। शुक्रिया भाई।